हाथ है हुए है दो तरीसे हैं कालीम चैद Exam एक तो आप जैसे सीपेंस में सब सिखाएं, आज ये सिखो, कर ये सिखो, अब कभी ऐसा मौखा होता कि नहीं होता हो, लेकिन दूसरा तरीखा यह है कि बच्चे को इसके मुनासिब वक्त पर, यानि आप बात सिखाएं, आप जैसा अब उनसे कोई गल्पी हो गई, गल्पी क ग्रल्पी कुछता है, तो अब उसको ये मालूम भड़ा कि पूछना होता है, तो अब आपके पास जवाब नहीं हो, इसको आपको जाही कह रहे हैं, आप गवार करके देखो, जिल्में आपको जाही कहेगा, आप जवाब दे उसको, आप उसको जवाब देना हैं, बच्च कर देता तो आप इसको जवाब दो अगर आपके पास जवाब नहीं तो कहें देता तुम से तुमने बहुत अच्छा सवाल किया मुझे भी नहीं मालूम मैं जो किसी आलिम से या कि किसी उकुलांत आपको किसको भी सेच के मत बताती हूँ या बताता हूँ जो भी ने आपका अगर नहीं मालूम के इस तरह के बोले और आप बताओ उसको हमारे पास क्या है चुम्के बच्छों की इंटलिजेंस की कोई अहनी पीजिम होती ही तो सब्थोरे बन जाता है और उसको दीन सब्सक्राइब कराद ही नैकिन आपको आपके लॡ़ा होजाने अप में है हाथТакे लेकिन आप क्या करते है आप दoney हातों से प्की बन कर देटे इसके बाद से ब्डूरा हो जाता है सब देख अब जब वह बड़ा हो जा तो बच्चों को क्या रहे आप सुदर जा अब क्या सुदरेगा आपने तो इसके दीन से दूर कर दिया है तो बच्चा कैसा सुदरेगा तो बच्चे को आप अजब सिखाएं बुखारी और मिशूल की हदीथ है उमर इजने सलिमा रभी लगाता है अल्ला के रसूल सल्लम की तर्वित में था तो आप मेरी निजरानी करते हैं और मेरा हाथ पूरी प्लेट में जुनतुर खुंता था अजब ठाना खाता था तो एक जगह से नहीं ठाता था अक्टर बच्चे खाते कम ज्यादा खेल कर दो पाथाना जब प्लेट में जाल कर दे तो अक्टर को इनको आप खिराते रहते तो उमर इबन सल्मा परमाते हैं कि आपने जाय हाथ पे खा और जो तेरे खरीब है वहां से था आपने पिताई नहीं की आप क्या करतें बच्चे ऐसे कर ऐसे कर ऐसे कर तो वो मौखा है बच्चे की गल्पी देखी फॉरल इसको समझा दिया एक बार दो बार फिर उसको याद रहेगा यानि एक वक्त में तो याद ने रहता तो बार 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 बोलना पड़ता तो फिर इसको याद रहेगा तो फिर बार बार बोल रहे हैं तो बच्चा सुन चेंगा कि बार बार बोलना तो उस तो बात है लेकिन आप यह सुन चेंगे अभी तो बच्चा है चलो बच्चा है वो आदत बन जाती है। बाएं हाथ से खाने की आदत इतनी पक्ती हो जाती ही। एक हाथ में उसके बर्गर फिर बर्गर कोग। उसके खाना इसको यो एस ऐ खाना इसको या या एक हथ से खाना तरह तक दूसे हाथ से ऊनुक्ण नहीं सुने चाहलता म Hammetti Crude चुँल मैं नहीं सुने चाहएं कि वो फ्क्षें बन जाता तो इसे लिये बच्छें को बच्पन पे ही यह कारी Cudal in अज़ेब बाद बाद इससे मालूं भी होता, मालूं होने के बाensट भी एसा करेगा, इस हदीसे मालूं ये होता है, कि बच्छों को इस्रामि दी आप ठिखाएंख, ये एक्जेम्पल है, ओकर आप ग्जेम्पल देरहें, कि वंचे बॉक्त लंडी लिख्ट करेंगी तौने लंगा पूर एक एक एक्जाम्पल देने का मैं एक एक एक्जाम्पल दे रहे हूं ताकि आप अपने अपने हिसार से सब बच्छों के विशे तर्विश करें आदाब इसके अलावा वहाँ थारी आदाब वे जिल्दगी है अब इसकानी आदाब आप ठिकाएंगे उतनी यान अजिसा करना है इसी तरह से बच्छों को जो हो खुरान पढ़नी की तालीम करें वो तलखीन भी करें तालीम दे अगर आप खुरान पढ़िवी हैं तो आप खुद पढ़ाईए यदि उनको तिकाए जाएज अली पाट के धीरे धीरे वो खुरान पढ़ने लग जाए एक जाए आप खुद घर के भी सब्कार के देख सकते जिसके पढ़ना नहीं हाता तो एक आडियो दे दे आपकी सो उनके रहो और बचों को देदेना इसको तजविश किये के खायद मालूम नहींगी तो लाट्टप पर डालुद दे इसको इसस तरह से आप करें और कहना मैं लुए बच्छों के बारे में इस थरा से प्राई करना है। हम क्या करते हैं? आई यह तो बच्छा है अभी थोटा है इसको क्या मालों। इस तरह से हम जो सो इग्नार करें आप पहुंचते भी नहीं। अभी बच्छा है चलो बढ़ा होगे बाद पढ़ाएंगे अभी उसको इसके आमालो आइसा कुंसे आईसा नहीं सुन्चा हम बच्चे की स्किल्फ यानि इसकी जो सलायत है उसको हम खटम करते ही अगर हम प्राइ करेंगे देखिए पुर्प्सक्ता है वो ठीक है हम देखेंगे कि बच्चे वाकर हमारे गुमान से बेहतर है और हर बच्चा सलायत के साथ पैदा होता है, वो माबाब होते हैं, उसकी इस सलाय को या तो उभाद नहीं जांटे, उन्हीं को मौखा देख़ेंगे, वो सीखेंगे, आप बच्छे को देखेंगे कभी वो सुखों को नहीं बएदा, आप दिखाएंगे, अपने पार कभी धर हाद दा लेगा, तो कभ कि आनने इसनी फुरतिया सिती होती कि वो जो जो कि इतना जी जादा होता कि पैसा नहीं पड़ता, इसना प्रक्राइशन के लिए बिल्कुल भुखा होता हो. खाने का भूखा नहीं को तू, ऐसे सवाल पूछ लेता है, हम लोग इसका क्या जवाब दें, यह हम इसको समझ में नहीं आता है, बास वक्त बच्चे ऐसे सवाल करते हैं, हम उसको क्या जवाब देना, ऐसा भी होता है, अच्छा होता बच्चे है, ऐसे कर दें, तो आप जू कुरान चिखा यानि कोई भी कवाल करें। आप दूब भी जाब को तलाश करें। फिर आप उसको जवाब दे। अब और किर कुरान कि आए। और खुरा की आओडियो भी दे और मुश्किल वाले खुरा नहीं सेता है जैसा अब सिंपल खारी की एका बाइसे लोग क्या करते है वो बड़ी बड़ी स्टांस वाले खारी की दे रेते बच्छे मुच्क भी लगता वैसा है अब जैसा हिजाद के भी जो खुरा है जैसा आओ भी आप फिर उसको नहीं सुनी के दियो दोनों में तर उसके ये मदल का थाबिक हो यह निनी कुरान को इस तदा से सिखा लिया आप वो दोनों शीज़ें करिया अल्ला की नभी लाह व्लाह अल्याएं तुम में से बहतर वह है जो कुरान को सीखिए है उसको जैसा इमा बहुत से होता देन Tschay लो-क्या का फावन शीज़ें होते कि बच्यों को पढ़ाने के शोख के नहीं होते बल्के पिकरमयं भी होते हैं नो दुनिया के पढ़ाते प्ढ़ाना उसको डूख भी नहीं रहता। तो इसलाम यहीं नहीं पताता है कि हमारे बच्चे जन्या में पीछे रहे। अगे रहे दुनिया में तेरा हिस्टा है उसको भूल मत इस तेसले में एक्रिवाद ही कुम्यूटी है अभी अबात रदिला का लाम सर्माते ही के बघर के दिन जोसे दो खाइबी मुश्रिकी में से पकड़े गए थे तो उनके पास इतना माल नहीं था कि माल देकर अपनी जान छुड़ा है यानि बतारे फिदिया में वो माल देकर मुशलमानों को और जानी देवर के इस तरह तो उनके पास फिदिया में देने के कोई चीज नहीं थी तो अन्सार के भच्चों को तुम पढ़ना लिखना सुखाओ अगर तुम ऐसा करते है तो हम जोसे तुम को छोड़ देंगे तो इसको इमाम एहमेद में रिवायत की आए जो तही हसंद रज़े की रिवायत है इस हदीश से बहुत बड़ी बात मालम होगी कि एक्राम में जोब पढ़ना लिखना की बहुत अहनियत है और इल्म की इतना अहनियत है कि अल्ला की हदीश सब्सक्राइब सल्म दोस्त नहीं बलके दुश्मन की लोगमं को भी मुसल्मान की बच्चों को सिसाने के लिए करा तो यानि पर दिया में उल्म दिश्मन कांटकसरिय उठा सकते हैं अकर ये घलक कामिन होती कि हम प्रतों इस्टेरान की पुक्ना उल्चाम मुशाबहस थे अगर गायर मुस्मीन दुनिया जारी में आगे हैं, टेक्नोलोजी में आगे हैं, तो मुसल्मान उनके पास वो इन चीज सकते ही, इस हदीश की ये बात मालम होती है, और इन की एहमियत दीन मालम होती है, अक्सर लोग जो ज्यादा दीनदार लोग दीन सुंसे कि नहीं, इस इस एहमियत मालम होती है, तो बच्चों को जो हैं को दोणों को दुनियावी एन शिकाना नयानी चाहिए, इसनि ये बात याद रखें, आप इस्लामी हुदूत को पामार करके दुनियावी ओलोग को पाते हैं, तो ये अच्छे बात दीनी एनी जीरो बना कर बच्चे को आ अच्छी तालीम तो देदी यह अल्ला को मतलूब नहीं है इसलिए कि दुनिया थोड़ी है आखरत हमेशा के लिए हमेशा की चीज़ को बरबार नहीं किया जाता तो आदमि को चाहिए कि वो दुनिया में बच्छों को आगे करे अच्छे से अच्छा एजुकूशन दे लेकिन इसलिए अपने बच्छों के आखरत बरबार ना करें दीन को बरबार ना करें। दुनिया के साथ का उनको दीन का इंडिविए। वालदाइन के ये भी तुनीजारी जे कि बच्छों में कुछ आ रहते हैं अब मौहई के इतबार से और कुछ खुछ वालदाइन की वज़े से बुरी पैदा हो जाती है। तो कभी स्कूल में बिगर वी बच्छों से, कभी पासपड़ों के बच्छों से, कभी रिष्टेदारों से, कभी नीजिया से, कभी वालदाइन से जलत बातें वो सीखते हैं। तो, बच्छों को रिगर इंडोल का आइNew ही, यानि उसको नतीजे का आइन ही होता। इंसान जेसे हो बुराएं से बच्छता है कैंगों से बच्छता हा है। इसको रिगरक्रन के वज़े से बच्छों गद्र पुद्धेंस नहीं होती है। यानि बच्रों में आम तब मिधन से नहीं सुद्धानौन को पाकी और ना-पाकी नहीं मालुम होली तो वाल बाइव साब अगर गंदगी में गिर गया तो फ़ा लोग आता है। तरह वही पाहाध से पानेडे ती टीले से हुआ दे तरह लोगते कार्टर से असल प्रवाही करते जो यो रेंब्रक्रणी जैसे साथ फिर्षात करके पानी नहीं लेते प्रक्त जो आप सिखाएंगे नहीं तो यही आदब जो पढ़ जाएगे अफसोस तो इस बास पर होता है कि बड़े हो जाने के बाद भी पेशाप करते हैं और पानी में भी लेते आम तोर से जो तो ये मर्दों में होती इसका नतीजा वे है कि यानि अक्तर जब कोई नमाज की दावत दिल जाती है तो कहते हैं हमता हारत से लिए जो चीज बच्पन में दिल में घर कर गई वही बाद में जो हिसे जिन्दगी में हाकिन बन कर रह जाती है तो अल्ला के नभी परमाते हैं कि पेशाप के बचाओ इसलिए कि बचो इसलिए कि खबर में आम तो पेशाप की वज़े से होता है कि इमामदार की तुमें में हैं कि सही दर्जे की हदीश है एक तरफ ये कितनी सब्सक्त चीज़े यानि अज़ाब जो इसके वज़े से होता है और दूसकी तरफ एक उम्मत मुस्रीमा का आज आप हाल देखें आम तर तो इसमीं सब लोग जा परवाई करते हैं एक बड़ा दफ़ा मुसलमानों का है जो पेशाप की सफाई का ख्याल भी नहीं रखता तो बच्चों को जो इसको बच्पन हैं इस बार का इससा इस दिलाना चाहिए कि पेशाप करने के बाद आपके जो इसको पानी लेना है और गंदा नहीं रहना है और तहीं भी अब शोट बहुत มौठा नहीं बना आथा है। क्योंकि वो समझदार नहीं हुए, जब समझदार हो जूट की संगीनी मालूम होगी तब जूट छोड़ेंगे, बहुत सारे ज़गरे जिनको घरों में बच्चों की जूट बोलने से हो जाते हैं, लोग समझते के रहे बच्चा जूट नहीं बोलता, ये बात नहीं है, क्यों क्योंकि उनको जूट की आखे दक उनको मालूम नहीं होती, जन्यावी एतबार से आखिरत के उनको नहीं मालूम घरता, तो वो अपने बच्चाओं को याद रखते हैं, ये एक सर्वाइवल इंस्टिंक्ट है, वो अपने आपको गुराई से बचाने के लिए जूट बोलत अब अक्तर घरों में जगड़े वज़ती ही होते, अरे बच्चा ये बोला तो बच्चा जूट नहीं बोला, उनको इसा करे वैसा करे चलो, लड़ाई जगड़ा शरी, बच्चे जूट बोलते हैं क्योंकि वो अपने बचाओं को देखते, तो बच्चे जूट जूट बो जब डीरे बड़े होते, जब माबाप की गल्तियां समझ में आती हैं, तो धीरे धीरे ट्रस्ट खतम होता है, तो माबाप पर से लिए क्योंकि वो ज़ेस्ट कर नहीं लगते हैं, क्या सही, क्या गलत, स्कूल की information, फिर माबाप की information, फिर बाहर की information, फिर टेक्नोलोजी की, तो बिल्कुल माच करते हैं और उसके बाद वो नतीजे पर पहुंचते हैं कि कौन घलत है, कौन से तो एक बाद जब वो ट्रस्ट टूप जाता है माबाप से, तो फिर वो घरोसा नहीं करते, उसलिए बच्चों सा ट्रस्ट आप कभी भी नहीं तोड़े, सबसे पहले काम हमारा ये है कि अगर हम चाहते हैं कि आपके बच्चे यानि हमारे बच्चे जूट से बच्चे हैं, सबसे पहले हम जूट से बचना हैं, यानि हम को जूट से बचना हैं, बच्चे को अक्सर जूट सिकाने वाले माबाप को पर हैं, अब दरवाजे पे दरता क करते हिने प्रहज़े नहीं बात करते हैं. और रिष्टेदार आते तो उनसे बात करते, फिर बच्चे जोंसे वो भी सुनते, फिर बच्चे दोनों बाते भाज करते, माबाब जोंसे एक बात करते, फिर लोग आते उनसे तामे अलग बात करते, बच्चे जोंसे क्या करते, वो भी बात सुनते, यह भी बात सुनते, फि बच्चे सच्चे हों, तो जूट न बोले, सबसे पहले वाल देएं, भी जूट बोलना छोड़े, तो बच्चे जोट न भी चुतेंगे, अब चोड़ी, अब बच्चों को वो चीज चाहिए माप बाप बोलतें नहीं, श्कूर में या परोस में वो चीज देखी और धर लेक करा जाते पाएं, तो बच्ची चीक के पास देखेंगे, वो पिर खामशी से चुपा दर लेकर आ जाते, तो अब माप बाप बसे इसको उझी लेते, नहीं यहां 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 पर क्या करना है इन किसी चाहिए, या वो बच्च्च जिसके पास देखेंगे, या बड़ा भाय वापी करा है और कहे क्थ ह लगाए क्यों गल्पी तरह होगा यह आयंदा के अगर माबाप की तरह दए अससर होथा और तो यह देता तो बच्छी को पार माङ बच्छ बर रहे एगा दब कुछ आप देगार दिये पहले, अब जो उसे दूआ के लिए मौली कास के पास जाते है, आप इस तो भी कराने यारे ताविद देदो ये देदो, इस तरह के करते हैं, ऐसा नहीं दम्हाने पहले, आप अपने अंदर से जोट, चोरी ये सारे चीज़ों फिर अपने अख उटा गया, आखीदा पीज़ गड़ गया, सुब हो गया, अब आप जो हिदायत चाहते हैं कि बच्चा अच्छा बने सिदरे, तो करने हैं होता, तो अब ये और बात है, कि अल्ला जो भी को हिदायत दे दे, तो फिर आपकी दूआ की भी जूरूरत नहीं ही, अगर वो जो हिदारे, आज बने सिरेंट, हमारी क्याहिमेदारी है, हमारी जो मैदारी कहां गए, फिर आल्ला की नभी अस्तलम फरमाते हैं, अल्ला की लानत को छोर पर, ये ऐसा काम है जो लानत का हरता है, तो बच्चों को सिताई, ये चीज़ सहीं नहीं ही, चोरी की डपनेशन लो अगर तो पोचुछा नहीं बही, बगेर इजाजत ले लिए, तो बच्चे को सर्वियर दो, छोटी चीज क्यों नहां हो, कागत क्यों नहां, उसको मना करें. अगर किनका भी ले आए, अरे ये चोटी सी चीज से क्या करना है, ऐसा नहीं सुचना है, छोटी भी चीज के उना लेकर आए, तो उसको मना करें, किनका बेखीमत है, लेकिन चोटी की आदत गलत है, अब इसी तरह चोटी से बच्चे आपस में लड़ते, अब एक घर में ज्य कई बच्चे आपस में लड़ते, वो तो है, बहन बाहियों में लड़ाई जग्राफ होते रहता, वो बच्चे लड़ लेते, खेलते, खेलते में, तो अल्ला की नभी से आपस ने फरमाया, आपस में एक दूसरी से बहुत ना रखें, और कीना कपड भी ना रखो, और दू खाना, दिखा कर चले जाना, बात बंद कर देना, ऐसा मत करो, बल्गे तुम आपस में अल्ला के बंदे और भाई बन जाओ, तो बच्चों को ये सिखाए, जैका नभी से लग परमाया, ये सारी चीज़ें बच्चों को ये सिखाए, अगर बड़े छोटे को मारते हैं, तो चोटा बड़े के साथ बत्तमी के करता है, तो आप बुलाओ उसको अपने पास, और समझाए, यानि समझाए बाई करते हैं, तो समझाए उनको, तुम आपस में इसलामी भाई हो, लगना नहीं चाहिए, लगने के कुछ पाइदा होताओ, उनसे पीछो, बच्चों के कुछ पाईदा हुआ, आप उसको पीछो, बताओ क्या पाईदा हुआ, यह भी होता कि बचे नहीं मानते, शराराद करते, तो इस तो इसको भी उनको डार्व में है, उसको भी नहीं माने, तो शोटी मोटी सब्दार दे तक्ते ही, आप बच्चों को तरगियत इस तरह से कीजिए आपस में महबबत तक लोग और इक्राम तक लोग हो उनको चिखाया जाए बचों में इस तरहा बचों में जह सो ऐसे उनकी तगियात करें तो बचों कोई तो पीज़ते हैं उनको जब भी कोई गल्टी करें पौरी उनको वहाँ पर दांट ना है अगर नहीं आने तो उनको प जब फिलो ना इक दूसरी क्या लेने के इसमें पर आप समया इसे एक दूसरे की चीज़े के पाट सोचीज है तो नेमत पर इससे अधर नहीं करना है अईसे बात है बच्पए उसके पर पहुआने लेने हैं ऑब बच्पए तो जाली पी आदख होती है अगर बाप को बीन से खल्बी हो गई बाप के मुण हो तो फूल जाया शुरू हो जाता है जो और देखने में आता है अगर बैसा निहीं माहूल तो पुछे क्या प्र–प पर– फूल में जाते हैं बच्चों को बता हैं आप गाली देना भुरी बत है और गाली ऑनको बचाया जाए जबान अच्छी रखी जाए छाहे जगरा हो लेकिन जबान गंढ़ी नहीं होना है यानि बचों को ये तालीम की जाए जगरा भी हो जाए जगरा भी नहीं करना है जाए अगर हो जाए तब फिर घटिया बन कर फिर जगरे में जगरा नहीं करना है फिर उनके लेवल पर यानि उनका जो लेवल है कोई काली देरा तो आप उंचा करें उनको अखलाख आप ऐसे तिकाएं यह मुश्किन नहीं हैं यह बच्चे अच्छे बन सकते हैं। यह कुछिए नहीं यह आप्तों चुछ करना हैं। कि आखिरे सक्रामस के नहीं हुम मुसलमन को गाली देना गुना है। यह मतलब नहीं, यह मुस्लिम माश्रे के इतबात बताया गया है कि एक मुस्लमान भाई को गाली देना गुना है, यह लाइट नहीं है, यह बहुत सीरियस है, यह खुद एक गुना है, यह ऐसा गुना है, आदमी सब किर्दार दिल से इसमें घट जाता है, और दूसरे के दिल अगर आपको हमारे लेक्चर्स पसंद आ रहे हैं तो यूट्यूब पर लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें करता है हुआ हुआ